Hello everyone, I am Kapil Mahani, indirect tax partner of Cretum Advisory. GSTN Council ने एक बहुत बड़ी राहत की अमेंडमेंट लेके आए हैं GST में, जिसमें रियल एस्टेट इन्वेस्टर्स और बायर्स के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। जानते हैं क्या? तो आज के टाइम पे क्या हो रहा था कि अगर आप रियल एस्टेट का कोई फ्लैट या कोई भी अंडर कंस्ट्रक्शन की प्रॉपर्टी बुक कराते थे तो उसके ऊपर जो सब रियल एस्टेट डेवलपर है उस पर GST लगाता था। अब ऐसे समझें कि अगर जो भी कॉन्ट्रैक्ट आप बुक कर रहे हैं वो मात्र 3 साल, मिनिमम 3 साल से 4 साल का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड होता था और ये जनरली मोर देन 3 इयर्स का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड होता था। तो इस कॉन्ट्रैक्ट में आप जो GST पे कर रहे थे, let's suppose आपने 10 लाख रुपए पे किया और उस पर GST पे किया। अब 2 साल बाद आपने सोचा यार ये कॉन्ट्रैक्ट तो बेकार है, ये डेवलपर बेकार है, अब इसके कॉन्ट्रैक्ट को मैं कैंसिल कर देता हूँ। और जब आप इस अमाउंट को आप बोलते थे मुझे रिफंड कर, तो वो ये बोलता था सर टाइम पीरियड निकल चुका है, क्योंकि GST लॉ में अगर कोई अमाउंट आप वापस कर रहे हो, GST का उसमें क्रेडिट नोट तभी हो सकता है जब ये पीरियड आपने अगर अप्रैल किया, अप्रैल में बुकिंग कराई है let's suppose 2021 में, तो नवंबर 2022 में इस क्या maximum time period. But generally 2 साल के बाद अगर कस्टमर बोलता था तो डेवलपर बोलता था भाई मैं नहीं दे सकता आपको GST का, और आप GST का कॉस्ट आप बियर करते थे। अब इस GST के कॉस्ट के ऊपर जो एक आम आदमी है वो उसको परेशानी थी कि भाई ये मैं बियर क्यों करूं, because time period निकल चुका है। तो कुछ डेवलपर के पास ही ऑप्शन होता था कि वो डिपार्टमेंट से जाके इसका रिफंड ले लें, बट कोई भी डेवलपर इतनी मेहनत करने के लिए रेडी नहीं था। तो इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट को सरकार ने दूर किया। रिफंड के ऑप्शन जो पहले डेवलपर के पास था टाइम पीरियड निकलने के बाद, वो टाइम पीरियड का ऑप्शन आज कस्टमर के पास आ गया, जो आज तक कहीं नहीं था लॉ के अंदर। अब ये जो प्रोविजन आया और इस प्रोविजन में ये राहत लेके आए कि अनरजिस्टर्ड कस्टमर जो है, क्योंकि अगर एक आम आदमी है तो GST के अंदर रजिस्टर नहीं है, उसको अनरजिस्टर्ड डीलर बोला जाता है। उस अनरजिस्टर्ड डीलर को अगर रिफंड लेना है तो वो लेने जा सकता है अगर वो टाइम पीरियड क्रेडिट नोट का निकल चुका है। अब इसके लिए सरकार ने कुछ डॉक्यूमेंट्स बोले और कुछ सर्टिफिकेट बोले जो उसको इनके क्या नाम है रिफंड लेने के लिए जरूरियत है। और वो डॉक्यूमेंट में सबसे एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है कि जहां पे कैंसलेशन का जो कॉन्ट्रैक्ट नोट है वो कौन सा दिन है, क्योंकि आपका रिफंड आज आप अगर आज बैठे हैं तो आज की डेट में भी आप रिफंड लेने जा सकते हैं जो आपका 1.5 साल पहले कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया था।
क्योंकि जो ये टाइम पीरियड है रिफंड लेने का वो है 2 साल। अब 2 साल कहां से कंप्यूट होंगे? तो सरकार ने इसको टाइम पीरियड को भी डिफाइन किया कि आपको ये 2 साल कंप्यूट होंगे जब आपका बिल्डर ने आपके साथ में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया। डेट ऑफ कैंसिलेशन से 2 साल तक आप रिफंड क्लेम करने के लिए जा सकते हो। अब इसमें सवाल आता है कि मैं जाऊं कैसे। अब जो जाने का सवाल है उसके लिए सरकार ने बोला कि आपको एक जिस भी स्टेट में डेवलपर के साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट है वहां पे एक टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। एक GST लॉ में प्राविधान है जहां पे बोला जाता है कि what is a unregistered dealer, unregistered dealer का आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा और कुछ डॉक्यूमेंट प्रिस्क्राइब किए, आप वो डॉक्यूमेंट हमें अपने सबमिट करेंगे, then the department will verify and will grant you the refund. So it is very very important to tell all your friends and family whosoever is either a businessman or a non-businessman, particularly non-businessman को इसका आइडिया नहीं होता, तो please share this video with every of your friends so that they can get a benefit and वो आपको तो बोलेंगे thank you very much.